हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं dry manchurian. बनाने में बहुत ही आसान है और सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। तो फ्रेंड्स आइए dry manchurian बनाना स्टार्ट करते हैं। वेज dry manchurian बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक मीडियम साइज़ की पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को हमने हैंडी चॉपर में बारीक कट करके रखा है। अगर आपके पास में हैंडी चॉपर नहीं है तो आप इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं या जार में डाल के बारीक बारीक इसको कट भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम बारीक कटी हुई पत्ता गोभी को एक बाउल में डाल देंगे। अब हमने लिया है कॉर्नफ्लोर। तीन चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और तीन चम्मच ही हमने ली है मैदा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे हम जिंजर गार्लिक पेस्ट। सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए बारीक कट की हुई पत्ता गोभी के साथ में मैदा, कॉर्नफ्लावर, नमक, मिर्च सब चीज़ बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हमने लिया है पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम आटा लगा लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे मंचूरियन की बॉल्स बनानी है, इसलिए हमने देखिए थोड़ा सा पानी डाल के आटे को लगा लिया है और ये बहुत ही आसानी से लग जाता है, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत भी नहीं लगती है। पत्ता गोभी भी जूसी होती है, इसलिए पानी कम ही डालें। देखिए बॉल्स बनाने के लिए मटेरियल बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम मंचूरियन की छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। बॉल्स हमें ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, मीडियम साइज़ की ही बनानी है। इस तरह से छोटी-छोटी मंचूरियन की बॉल बना लेंगे। आप मंचूरियन बनाने के लिए बॉल का साइज़ अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ की बना रही हूँ। लगभग पंद्रह सोलह बॉल बन के तैयार हो जाएंगी। देखिए कितनी आसानी से बॉल्स हमने तैयार कर ली हैं। इसी तरह सारी बॉल बना के रेडी कर लेंगे। मंचूरियन के लिए सभी बॉल्स बना के हमने रेडी कर ली हैं। अब हमें बॉल्स को डीप फ्राई करना है। डीप फ्राई करने के लिए हम ऑयल को गर्म होने रख देते हैं। ऑयल गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम एक बॉल डाल के चेक कर लेंगे कि मंचूरियन की जो बॉल है वो फट तो नहीं रही है। कई बार क्या होता है कि ऑयल में डालने के बाद में बॉल्स फट जाती हैं, पर देखिए बॉल एकदम सही है, फटी नहीं है। आहिस्ता से साइड चेंज कर देंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया से ऑयल गर्म हो चुका है। बॉल भी बहुत बढ़िया से बनके तैयार होगी। सभी बॉल्स को हम ऑयल में डाल देंगे। गैस के फ्लेम को कम कर देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हम बॉल्स को फ्राई कर लेंगे।
देखिए, लो फ्लेम पर हमने मंचूरियन की बॉल को रेडी कर लिया है, कितनी बढ़िया लग रही हैं और क्रिस्प भी आने लग गया है। अभी हम एक से दो मिनट और इनका कलर चेंज होने देंगे और फिर इनको हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। देखिए, मंचूरियंस की सभी बॉल बनके रेडी हो चुकी हैं। बहुत ही बढ़िया से हमने इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है। crispy भी हो गई हैं। अब हम इनको कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे और एक इस तरह से जाली पे रख देंगे। सभी बॉल्स को हमने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है और एक जाली पे रख दिया है। वैसे इनमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं है, पर अगर ऑयल होगा तो वो एक्स्ट्रा निकल जाएगा। बाकी की बॉल्स को भी हम कढ़ाई में डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। दूसरे राउंड की भी बॉल्स हमने फ्राई करके तैयार कर ली हैं। देखिए, बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है, बहुत ही अच्छे से क्रिस्प भी आ गया है। इनको भी हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। देखिए, कितनी सुंदर, कितनी टेस्टी मंचूरियन के लिए बॉल बनके तैयार हुई हैं। आइए अब हम फटाफट से आगे का प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं। हमने वापस से वही कढ़ाई ले ली है। बिल्कुल एक चम्मच के आसपास हमने ऑयल रहने दिया है। आइए अब हम फटाफट से मंचूरियन के लिए gravy तैयार कर लेते हैं। gravy तैयार करने के लिए लिया है हमने काफ़ी सारा गार्लिक, यानी कि लहसुन बारीक कट करके रखा है। लहसुन को सबसे पहले हम ऑयल में डाल के फ्राई कर लेंगे। साथ ही हम डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कुटी हुई अदरक। हमने यहाँ पे मीडियम साइज का एक प्याज बारीक कट करके रखा है, ये भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। प्याज को भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। देखिए, प्याज के साथ में हमने डाल दिया है एक चम्मच बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। ये हमने जो पहले कट करके रखी थी उसी में से बचा ली है। इसका भी gravy में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। देखिए, कितने बढ़िया से धुआँ निकल निकल के आ रहा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आपको एक चीज़ मैं बताना भूल गई कि जब आप मंचूरियन के लिए gravy तैयार करें तो उसके लिए आप स्टील की कढ़ाई लें या पतली लोहे की कढ़ाई लें, या फिर आपके पास अगर चाइनीज़ कढ़ाई है तो आप वो यूज़ में लें। देखिए, कितने बढ़िया से मसाला बनके तैयार हो रहा है। अब हमने यहाँ पे ली है एक शिमला मिर्च, जो हमने लंबे और पतले पतले पीसेस में कट करके रखी है। हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च कट करके रखी हैं, ये भी हमने पतली और लंबी शेप में कट करके रखी हैं। अगर आप थ्री कलर कैप्सिकम यूज़ में लेना चाहते हैं तो आप थ्री कलर कैप्सिकम भी यूज़ में ले सकते हैं, पर हमने सिर्फ वन कलर ही यूज़ में ली है।
आइए अब हम डाल देते हैं नमक। नमक हम यहाँ पे कम ही डालेंगे क्योंकि जब हम सोया सॉस डालते हैं तो नमक ऑलरेडी तेज हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे छोटा आधा चम्मच ही नमक डाला है। एक छोटा चम्मच हमने काली मिर्च पाउडर भी यूज़ में लिया है। मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। हमने यहाँ पे लिया है दो चम्मच टमाटो केचप, एक चम्मच सोया सॉस। देखिए कलर कितना बढ़िया आया है। अगर आपको ज़्यादा डार्क पसंद है तो आप थोड़ा सा सोया सॉस और ऐड कर सकते हैं। अब हम डाल देंगे लगभग आधा कप के आसपास पानी। देखिए पानी और सब्जी को हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हमने लिया है यहाँ पे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि आज हम dry manchurian बना रहे हैं और gravy हमारी पतली है, उसको थिक करने के लिए हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर यूज़ में लिया है। ये देखिए कॉर्नफ्लोर को हमने अच्छी तरीके से पानी मिक्स कर लिया है। थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लोर हम कढ़ाई में डाल देंगे। देखिए वेज dry manchurian बनाने के लिए gravy बिल्कुल रेडी हो चुकी है। गैस के फ्लेम को हम कम कर देंगे और दो मिनट के लिए इसको इसी तरह से पकने देंगे। और थोड़ा सा हम यहाँ पे डाल देंगे हरा प्याज। ये हमने बारीक कट करके धो के रखा है। gravy काफ़ी थिक हो गई है, हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। लगभग एक से दो चम्मच के आसपास हमने पानी डाल दिया है। एक बार अच्छे से पानी को gravy के अंदर मिक्स कर देंगे और gravy को अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। इस स्टेज पे आप मसाले टेस्ट करके देख सकते हैं। अगर आपको नमक, मिर्च कुछ भी कम या ज़्यादा लगता है तो आप इसको और डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा लगता है तो आप यहाँ पे टमाटो केचप और डाल सकते हैं और कम है तो आप मसाले और डाल सकते हैं। देखिए वेज dry manchurian के लिए gravy बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तैयार किए हुए मंचूरियन अब हम कढ़ाई में डाल देंगे और फटाफट से मिक्स कर देंगे। देखिए कितने बढ़िया से वेज dry manchurian बनके रेडी हुए हैं। आइए फटाफट से गर्मा गर्म सर्व भी कर देते हैं। देखिए dry manchurian को हमने सर्व भी कर दिया है। लुकिंग में कितने बढ़िया और कितने टेस्टी लग रहे हैं। थोड़ा सा हम हरा प्याज ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको हरा प्याज पसंद नहीं है तो आप धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। देखिए लुकिंग में कितना बढ़िया और कितना टेस्टी लग रहा है। तो फ्रेंड्स, एक बार आप रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। Thank you thank you so much. Have a nice day.